हेलो फ्रेंड्स, आज जो हम टॉपिक डिस्कशन करने जा रहे हैं वो है Panchayat raj system के बारे में, जिसे 3 tier system भी बोल सकते हैं कि Panchayat raj system होता क्या है और इसको 3 tier system क्यों बोला गया है और इसके अलावा कौन-कौन से इसके अंदर इंस्टीट्यूट इंक्लूड होते हैं जिनके बारे में डिस्कशन करेंगे। तो मेनली जो गवर्नमेंट के थ्रू जैसे बात कर सकते हैं कि जो इसको रूरल एडमिनिस्ट्रेशन भी बोला गया है। तो चलिए बात करते हैं Panchayat raj system होता क्या है। इसे 3 टायर स्ट्रक्चर भी बोला गया है। साथ के साथ इसके अंदर 3 इंस्टीट्यूट इंक्लूड किए गए हैं, जैसे पंचायत हो गई, पंचायत समिति और जिला परिषद। तो इनके बारे में जैसे कि विलेज लेवल की बात करें, ब्लॉक लेवल की बात करें और डिस्ट्रिक्ट लेवल, तो अलग-अलग लेवल पे क्या-क्या इंस्टीट्यूशन सेलेक्ट किए गए हैं, जिसके थ्रू की जो बात करें कि वहाँ पे जो एजेंसीज होती है तो पब्लिक वेलफेयर के रिगार्डिंग वहाँ पे टॉपिक्स या जैसे कि जो कि पब्लिक हेल्थ के रिगार्डिंग वेलफेयर प्रोग्राम वहाँ पे चलाए जा सके, उनको रिकॉग्नाइज कर सके, उनको एग्जीक्यूट कर सके। तो सबसे पहले तो अब सबसे पहले बात करते हैं कि जो विलेज लेवल पे जो इंस्टीट्यूशन ऑर्गेनाइज किया गया है, एग्जीक्यूट करते हैं, वो है पंचायत। अब पंचायत के बारे में डिस्कशन करेंगे, पंचायत होती क्या है, कौन-कौन सी उसके अंदर भी सब यूनिट्स इंक्लूड होती हैं। कि जैसे एग्जांपल की बात करें, ग्राम सभा हो गया, ग्राम पंचायत हो गई और न्याय पंचायत। तो सबसे पहले बात करें पंचायत की, तो पंचायत एट विलेज लेवल पे होता है। इसके अंदर 3 यूनिट्स कंस्टिट्यूट की गई है, इंक्लूड की गई है, जैसे ग्राम पंचायत, ग्राम सभा और न्याय पंचायत। अब सबसे पहले बात करें कि न्याय पंचायत क्या होती है। न्याय पंचायत के अंदर जो कि एक प्लेटफॉर्म, जो कि जो प्रॉब्लम्स रहेंगी, जो विलेजर्स होते हैं उनकी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन किया जाता है कि न्याय पंचायत के थ्रू, जैसे कि जो कम्युनिटी एरिया की बात कर सकते हैं या पर्टिकुलर एक जैसे कि जो विलेजर्स होते हैं उनकी प्रॉब्लम्स को वहाँ पे सोल्व आउट किया जाएगा। साथ के साथ बात करें ग्राम सभा, ग्राम सभा के अंदर क्या होता है कि जो वहाँ पे जो मेंबर्स सेलेक्ट किए जाएँगे, जैसे कि जो एनुअल प्रोग्राम होते हैं उनके बारे में डिस्कशन किया जाता है और उनको अप्लाई करवाया जाता है, जो वेलफेयर की बात कर सकते हैं। और एक होता है ग्राम पंचायत। ग्राम पंचायत के अंदर क्या होगा कि 5000 से 15,000 पॉपुलेशन या उससे ज़्यादा पॉपुलेशन इंक्लूड की गई और उसके अंदर साथ ही साथ जो उसके जो प्रेसिडेंट होते हैं ग्राम पंचायत के अंदर, वो होते हैं सरपंच या मुखिया। वो क्या करेंगे कि जो फंक्शन उनका मेनली ये रहता है कि एक जो पब्लिक हेल्थ की बात कर सकते हैं या जैसे कि जो प्रॉब्लम्स होंगी उनको वहाँ पे सोल्व आउट किया जाए या जितने भी जो वेलफेयर प्रोग्राम होंगे उनके बारे में डिस्कशन किया जाता है। तो ये था सबसे जो विलेज लेवल की बात कर सकते हैं, जो 3 tier system के अंदर सबसे पहले आता है पंचायत। अब सेकंड वन बात कर सकते हैं पंचायत समिति। अब पंचायत समिति जो रहता है उसका जो एट ब्लॉक लेवल पे रहेगी। जो पंचायत समिति की बात करें उसका जो लेवल या जैसे कि जो पंचायत समिति जहाँ उसका स्टेटस रहता है वो रहती है ब्लॉक लेवल पे।
तो उसके अंदर भी क्या रहेगा कि जैसे जो मेनली सौ से ज़्यादा विलेज उसके अंदर इंक्लूड होंगे और पॉपुलेशन की बात करें तो पॉपुलेशन आएगी उसके अंदर अस्सी हज़ार से एक लाख, इतनी पॉपुलेशन वहाँ पे इन्वॉल्व रहेगी एक पंचायत समिति के अंदर, जिसके अंदर सौ से ज़्यादा विलेज इंक्लूड होंगे। साथ के साथ जो कि सरपंच होंगे अलग-अलग जो ग्राम पंचायत के, क्योंकि ग्राम पंचायत के अंदर जो सरपंच होंगे वही मेडअप वहाँ पे पंचायत समिति के अंदर इंक्लूड होंगे। उसके अलावा जैसे कि जो बात कर सकते हैं एम एल ए, एम पीज़ वहाँ पे इंक्लूड होंगे, कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ वहाँ पे रहेंगे। तो पंचायत समिति का जो मेनली जो फंक्शंस रहेगा वो जो कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करना एक ब्लॉक लेवल के ऊपर, जो भी कम्युनिटी के जो प्रोग्राम रहेंगे कि वेलफेयर के रिगार्डिंग कैसे कम्युनिटी को डेवलप कर सकते हैं, तो उसके लिए क्या किया जाएगा, जो प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करें उनको एग्जीक्यूट करना। और साथ के साथ उनकी ये रेस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी कि जो हेल्थ मैटर्स या सैनिटेशन को मेंटेन करना, कि जो सैनिटेशन एनवायरमेंटल सैनिटेशन हो गया उन चीज़ों को मेंटेन करना। तो ये था पंचायत समिति के बारे में। तो फर्स्ट वन जो 3 tier system की बात करें तो वहाँ पे पंचायत, और सेकंड वन था पंचायत समिति। थर्ड वन बात कर सकते हैं जिला परिषद। अब जिला परिषद की बात करें तो जिला परिषद के अंदर क्या होगा कि ये रहता है एक डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर, जहाँ पे जैसे कि बात कर सकते हैं कलेक्टर इसके अंदर इंक्लूड होंगे या नॉन वोटिंग मेंबर्स इंक्लूड होते हैं, जो कि मेनली उनका भी फंक्शन ये रहेगा कि जो जो हेल्थ को कैसे इम्प्रूव किया जा सकता है, कैसे उसको प्रमोट कर सकते हैं, कि जैसे कि जो डिस्ट्रिक्ट फैमिली प्लानिंग की बात कर सकते हैं, या जैसे कि जो मदर चाइल्ड हेल्थ सर्विसेज होती हैं या ऑफिसर्स वहाँ पे मेंटेन किए जाएंगे जिससे उनके हेल्थ को कंट्रोल इम्प्रूव किया जा सके और डिजीज़ को वहाँ पे कंट्रोल कर सके। और जितने भी जो वेलफेयर प्रोग्राम होंगे, जो एजेंसीज होती हैं, जो लोकल एरिया की बात करें तो गवर्नमेंट के थ्रू डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर अप्लाई होंगी। तो ये था एक जो Panchayat raj system या बोल सकते हैं 3 tier system, इसे इंक्लूड कर सकते हैं कि जिसके अंदर पंचायत होगी, पंचायत समिति होगी और जिला परिषद। जो जिला परिषद होता है जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे रहेगा, पंचायत समिति ब्लॉक लेवल पे, और जो विलेज लेवल की बात करें तो वहाँ पे आएगी पंचायत। Okay, thanks.